नमस्कार, आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज में हूं आपके साथ प्रीति चंद्र। चलिए शुरुआत करते हैं सहारनपुर की कोरोना अपडेट से, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें।
सहारनपुर में नहीं रुक रहा है corona का कहर, फिर बढ़े corona के आंकड़े। पिछले तीन चार दिन से corona के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। बीते दिन जनपद में इक्यावन संक्रमित मरीज मिले थे। वहीं आज स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी रिपोर्ट के मुताबिक जनपद में 28 लोगों में corona संक्रमण की पुष्टि हुई। पाए गए सभी संक्रमित मरीजों को स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोविड 19 अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि आज पाए गए संक्रमितों के बाद जनपद में कुल संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर 8,536 पहुंच गया है, जिससे प्रशासन के साथ साथ जनता की भी चिंता बढ़ गई है। वहीं अगर राहत की बात करें तो आज जनपद में इक्यासी संक्रमित मरीजों की रिपोर्ट नेगेटिव आने पर उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया। अब तक जनपद में कुल 7,827 मरीज ठीक होकर अपने अपने परिवार के बीच लौट चुके हैं, लेकिन अभी भी जनपद में एक्टिव केस की संख्या दो सौ चौरासी शेष है, जिनका अस्पताल में इलाज अभी भी जारी है।
वासियों से अपील करते हैं corona से बचाव हेतु सभी सावधानियां बरतें, सार्वजनिक स्थानों पर दो गज की दूरी की पालन के साथ साथ मास्क का प्रयोग जरूर करें। सहारनपुर की कोरोना अपडेट को देखने के लिए लगातार देखते रहे Cityweb न्यूज। तब तक हमारे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक एंड शेयर करें।